आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं Tata Steel Stock के बारे में। यूके के तरफ से एक पॉजिटिव न्यूज़ हमने देखा, जहां इसने अपने जो बैलेंस शीट है उसको भी रिकंस्ट्रक्ट करते देखा। यूके गवर्नमेंट के तरफ से 5000 करोड़ के एक ऑर्डर भी आते हुए दिखे थे और इस समय टेक्निकली ट्रेंड तो थोड़ा आपको कंसोलिडेट फॉर्म में दिख रहा है, लेकिन मेरे पर्सनल व्यूज़ काफ़ी पॉजिटिव हैं। यहाँ देखेंगे तो Tata Steel hit 52 week high after UK deal जैसे कॉमन न्यूज़ ट्रेंड होते दिख रहा है। और इस समय इस स्टॉक में देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो न्यूज़ रही यूके वाली ही एक बड़ी न्यूज़ रही है। यहाँ देखें Tata Steel UK government agreed to jointly invest 2.5 billion pound sterling to install new electric arc furnace for steel making at the former Port Talbot site in Wales. जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसके उत्सर्जन जो है कुछ काफ़ी ज़्यादा बढ़ते दिख रहे हैं और वातावरण को ध्यान रख करके ये बड़ा कदम लिया गया है। Tata Steel green steel introduce करने के लिए काफ़ी कार्यरत दिखी है। यहाँ देखें स्टील कंपनी में hike price by 3000 tons this week due to shortage of HRC in domestic market. और ये भी पॉजिटिव खबर है, निगेटिव खबर तो बिल्कुल नहीं है। 145 के जेफरीज ने टारगेट दिए हैं और उसके साथ ही कहा है कि जो कंपनी को यूके के तरफ से जो ऑर्डर्स मिले हैं वो काफ़ी फेवरेबल हैं और जो ट्रेंड है वो काफ़ी पॉजिटिव है, डिलीवरी बेटर है। यहाँ थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है, लेकिन don't need to panic. Technical trend higher high higher low थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकता है। फ्रेश बाइंग इस समय इस स्टॉक में 138 के ऊपर करेंगे और 152.66 तक के लेवल्स मुझे लगता है नेक्स्ट थ्री मंथ में इजीली दिखना चाहिए।